हेलो दोस्तो आज की वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं आपके लिए बहुत यह इंटरस्टीन चीज़े ला रहा हूँ इसलिए इससे जो नेक्स्ट वीडियो अपलोड होगी वो आप दुरू देखेगा तो चलिए शुरू करते हैं आज की हुआ डैली में स्कूलिंग के बाद उन्होने G-I-S-M रोहिनी में एड्मिशन ले ली जहां उन्होंने मास कम्यूनिकेशन में градuasion की निया का रियल नेम निया शर्मा था लेकिन उन्होंने अपना नाम बदल के निया रख लिया क्योंकि उन्हें ये लगता था कि निया बहुत कॉमन नेम है और वो कुछ डिफरिंट रखना चाहती थी बच्पन में ही निया के पिता गुजर गए इसलिए घर की सारी जिम्मेदारी उनकी माने संभाली 2010 में निया ने अपना एक्टिंग करियर एक सीरियल काली से शुरू किया इसके बाद 2011 में उन्होंने सीरियल बेहने में काम किया इसके बाद उन्होंने एक हजारों में मेरी बेहनाय सीरियल में काम किया जिसमें उनका नाव मानवी था इस रोल ने उन्हें पॉप्लर बना दिया लोगों को निया की एक्टिंग काफी पसंद आई इसमें उन्होंने एक कैंसर पेशन का रोल भी किया इस सीरियल में उन्होंने चार महीने स्किन ट्रीटमेंट भी करवाया एक्नी और डाक सरकल्स रिमूव करने के लिए जो के मेकप लगाने की वज़े से हुए थे तीन स्टार प्लस्ट के सीरियल करने के बाद उन्होंने ZTV के सीरियल जमाई राजा में काम किया इस सीरियल में उन्होंने में रोल किया और ये सीरियल दो साल तक चला 2014 में उन्होंने सोनी टीवी बॉक्स आफिस लीग में भी पार्टिस्पेट किया 2016 में ही उन्होंने टॉप 50 सेक्सियस्ट एशियन वोमन में 3rd rank हासिल किया अब 2017 में निया ने फियर फैक्टर खत्रों के खिलाडी 8 में पार्टिस्पेट किया है 6 अगस्त को वो एलिमिनेट हो चुकी थी लेकिन बाद में वाइल्ड कार्ड एंट्री की वज़े से वापिस कॉंटेस्ट में आ गई आज के लिए बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमें कॉमेट बॉक्स में जरूर बताएं और हमें बताएं कि और किसकी बायोग्राफिय आपको जाना है